आज मैं आप सभी के साथ masala mushroom की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होने वाली है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा, यह तरीका भी एक बार ज़रूर अपनाइएगा। सब्जी तो सभी को बनाने आती है, पर यह तरीका बिल्कुल ही अलग है और इस तरह से एक बार ज़रूर बना के देखिएगा। तो अगर आप सभी को मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा और मेरी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड ग्रुप्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा मेरी इस रेसिपी को। चलिए फटाफट से शुरू कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है mushroom. तो मैंने यहाँ पे mushroom ले लिया है। अभी सर्दियों में बहुत ही मार्केट में ताज़ा ताज़ा mushroom मिल रहे हैं, फ्रेश mushroom. तो इस तरह से mushroom ले लीजिए और उसके बैक पार्ट्स को, जो पीछे की डंठल होती है, उसे हमें बस थोड़ा थोड़ा कट करना है। तो मैंने इसे थोड़ा थोड़ा कट कर दिया है। देखिए बिल्कुल इस तरह से मैं कट करना है। अब मैं इसको बीच से इस तरह से कट करूँगी। बस मैं इसी साइज़ का रखूँगी क्योंकि मुझे mushroom बड़ा साइज़ ही खाना बहुत पसंद है। तो आप चाहे तो उसे चार भाग में भी कट कर सकते हैं। तो ये जो रेसिपी आज बन करके तैयार होगी फ्रेंड्स, जो नॉनवेज खाते होंगे ना वो भी भूल जाएंगे इस तरह से अगर masala mushroom बनाएंगे। तो अब मैं इसमें डाल ली हूँ गेहूं का आटा। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच गेहूं का आटा डालकर इसे अच्छे से इसमें कोट कर लिया है। बिल्कुल इस तरह से कोट कर लीजिए और उसके बाद हमें इसे कर लेना है वॉश। तो इस तरह से गेहूं का आटा डाल करके तब वॉश कीजिएगा। mushroom जो है बहुत फ्रेश बन करके तैयार होगा आपका और बिल्कुल इसका कलर एज it is ही रहेगा, ऐसा ही रहेगा, इसका कलर भी कम नहीं होगा। तो चलिए अब मैं यहाँ पे हल्का सा गुनगुना पानी ली हूँ, ज़्यादा गर्म पानी नहीं लेना है। तो उसमें हमें डाल लेना है mushroom को। तो बिल्कुल इस तरह से mushroom को डाल लीजिए और इसे अच्छे से मसलते हुए हमें कर लेना है वॉश। तो बिल्कुल इस तरह से मसलते हुए वॉश कर लीजिए। देखिए उसके बाद इस पानी को आप बाहर निकाल दीजिए। देखिए इस तरह से mushroom लग रहा है ना, बिल्कुल ही वाइट, इसका कलर भी नहीं ख़राब हुआ, जस का तसी है, जैसा हमने वाइट mushroom लिया था बिल्कुल वैसा ही इसका कलर है। तो चलिए अब मैं पानी निकाल कर इसे ले आई हूँ। देख सकते हैं बिल्कुल ये फ्रेश लग रहा है देखने में। तो ये तरीका भी एक बार ज़रूर अपनाइएगा। अब मैं यहाँ पे ले ली हूँ पैन, उसमें डाल लिया है मैंने दो चम्मच तेल और तेल जब गर्म हो जाए तो उसे हमें डाल लेना है तेज़पत्ता और हरी मिर्च। और अब मैं यहाँ पे डाल लूँगी ज़ीरा। तो एक चम्मच मैंने जीरा ले लिया है। फिर मैंने यहाँ पे ले लिया है एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और फ्लेम को मीडियम ही रखिएगा और इस तरह से हमें डाल करके बस इसे मिक्स कर लेना है। तो इस तरह से हमें मिक्स कर लीजिए, मिक्स कर लेना है। उसके बाद हमें ले लेना है एक प्याज। तो मैंने यहाँ पे एक छोटे साइज़ का प्याज को इस तरह से पहले कट कर लिया है। तो पहले एक छोटा प्याज को इस तरह से बारीक कट करके डालिएगा और ये जब हल्का सॉफ्ट हो जाए तब हमें इसमें डाल लेना है ग्रेट किया हुआ प्याज। तो मैंने यहाँ पे ग्रेटर की सहायता से एक प्याज को ग्रेट कर लिया है, बड़े साइज़ का मैंने प्याज लिया। आप चाहे तो यहाँ पे पेस्ट का भी यूज़ करते हैं, कर सकते हैं, पर हमें बनाना है इंस्टेंट, तो बिना मेहनत के और कम समय में। तो चलिए अब मैं यहाँ पे एक टमाटर ले ली हूँ, उसे भी मैंने इस तरह से ग्रेट कर लिया है। तो चलिए इस तरह से मैंने डाल दिया और इसे कर लेना है हमें मिक्स। तो मसाला को हमें तब तक पकाना है जब तक कि ये अच्छी तरह से भुन ना जाए और इसमें साइड से तेल ना छोड़ दे। मैंने यहाँ haldi powder डाल दिया है। अब मैंने यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक ले लिया है और इसे भी डाल दिया है। डालकर हमें कर लेना है इसे इस तरह से मिक्स। बिल्कुल इस तरह से मिक्स कीजिएगा और फ्लेम को मीडियम ही रखिएगा। तो चलिए अब मैं यहाँ पे डाल लेती हूँ धनिया। तो यहाँ पे मैंने ले लिया थोड़े से red chilli powder और इसे भी डाल लिया है और इसे कर लिया है इस तरह से मिक्स। देखिए ज़्यादा मसाले भी नहीं डलते और इतनी टेस्टी ये सब्ज़ी बन करके तैयार होगी ना कि आपके मुंह में अभी भी पानी आ रहा होगा। फ्रेंड्स मैं सच बता रही हूँ। देखिए अब इस स्टेज पे हमें डाल देना है mushroom. तो इस तरह से मैं देखिए mushroom को डाल दी हूँ। लग रहा है ना mushroom कितना फ्रेश फ्रेश सा। तो वो ट्रिक्स भी ज़रूर अपनाइएगा जैसे मैंने इसमें आटा डाल करके वॉश किया था। तो चलिए अब इस तरह से हमें इसे भून लेना है, mushroom को अच्छी तरह से मसाला में कोट कर देना है और फ्लेम को मीडियम ही रखना है और मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें इसे अच्छी तरह से भून लेना है। तो मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा पानी और इसे ढक करके मैं दो से तीन मिनट के लिए इसे पकने छोड़ दूँगी। तो देखिए बस अब ढक्कन हटाकर मैं आपको दिखा रही हूँ, देख सकते हैं वाओ, ये अच्छी तरह से तेल भी छोड़ दिया है और कितना अच्छा ये mushroom भी हमारा कितना अच्छा लग रहा है देखने में। देखिए कितनी सुंदर लग रही है, खाने में बहुत बहुत ही टेस्टी ये बन करके सब्जी तैयार होगी। एक बार यह तरीका ज़रूर अपनाइएगा। अब यहाँ पे हमें डाल देना है meat masala. तो अब आप सोच रहे होंगे meat masala, फ्रेंड्स ये फुल्ली वेज है तो वेजिटेरियन इसे डाल करके खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें कोई भी नॉन वेज वाली बात नहीं होती। तो चलिए इस तरह से मैंने यहाँ पे meat masala इसलिए डाल दिया, इससे स्वाद जो है ना और भी बढ़ जाएगा। अब यहाँ पे मैं डाल दूँगी एक चम्मच kasuri methi। तो मैं यहाँ पे एक चम्मच kasuri methi डाल दूँगी इस तरह से क्रश करके। anshu ka pakwan में kasuri methi कैसे ना हो फ्रेंड्स। तो चलिए ये बहुत ही सब्जी को खुशबू बना दार बना देता है और इससे सब्जियों का स्वाद भी बढ़ जाता है। बिल्कुल इस तरह से डालिए और मिक्स कर लीजिए फटाफट से फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं बन गया ना मेरा लबादार masala mushroom. वाओ, कितना अच्छा लग रहा है देखने में, इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है और खाने में उतना ही टेस्टी है। अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी हरा धनिया। इस तरह से धनिया डालिए और फटाफट से हमें कर लेना है मिक्स। बिल्कुल इस तरह से बनाइएगा, एक बार ज़रूर बना के खाइएगा ये लबादार masala mushroom. देखिए अब मैं गैस को ऑफ करके इसे उतार ली हूँ। नीचे देख सकते हैं कितना टेस्टी ये बन करके तैयार हो गया है। देखने में उतना ही सुंदर, खाने में उतना ही स्वादिष्ट। तो चलिए अब मैं फटाफट से इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ। फ्रेंड्स देख सकते हैं गर्मा गर्म रोटी बनाइए, पराठे बनाइए या जो भी आपका मन हो, जिस चीज़ के साथ आप इसे खाना पसंद करते हो उसी के साथ इसे सर्व कर लीजिए, बनाइए, फैमिली वालों को खिलाइए।
देखिए कितनी अच्छी लग रही है देखने में। तो एक बार यह तरीका भी ज़रूर अपनाइएगा, झट से बनने वाली ये सब्ज़ी है, वो भी बिना मेहनत के ये बन कर के तैयार हो जाती है, बिल्कुल कम समय लगता है बनाने में। तो अब मैं यहाँ पर डालूँगी थोड़ी सी धनिया, तो बिल्कुल इस तरह से डाल लीजिए और इस रेसिपी को इंजॉय कीजिए, बनाने कर खाइए फ्रेंड्स। तो चलिए ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को शेयर कीजिए और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं फिर से एक आसान और नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.